है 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 हलो स्टुडेंट वल्कम टू वाइसर अक्याडमी आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले पॉलीमर फुरा चाप्टर वन शॉट में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है एक्जाम के लिए वह भी डिसकस करेंगे अभी हमारा रेसेंट में बोड आ रहा है क्या लेकर चलना है कौन से टॉपिक पर ज्यादा फोकस डालनी है वह देखते हैं आज के वीडियो में तो अगर हम लोग चैप्टर की बात करें जो हमारा चैप्टर है है है को पॉली मरत कि अगर हम लोग बात करें तो पॉलीमर देखो पॉलीमर जो धूर्ड है ये खुद दो अलग अलग वेको बना हुआ पॉली जिसका मतलब हता है और मेरॉस का मतलब होता है virus जो अलग अलग آپ करके बनता है उसको अमनुग MIN थे पॉलिमर ऑप हमारी देभी लाइप में डील कर रहे हैं जो हमारी लाइफ को लगातार इजी बनाते आ रहे हैं इन चीजों को हम लोग क्या बुरते हैं पॉलिमर पोलते हैं चलो नेक्स अभी इंट्रोडक्शन की बात अगर हम लोग करें तो पॉलिमर एक रिपीटिंग यूनिट होती है एक छोटी सी य यूनिट है वह हमारे पास क्या होती है मोनोमर और जो मल्टिपल यूनिट्स उनकी जो बनी होती है आपस में जोड़के त्री डिमेंशनली उनको हम लोग क्या नाम देते हैं पॉलिमर और मोनोमर से जो पॉलिमर बनने का प्रोसेस होता है उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं जैसे एक गजामपल बोलते हैं अब इसको कर दूं पॉलीमराइस का मतलब क्या होता है कि इसी यूनिट को अगर हम लोग बार बार आड़ कर दें तो वह हमारे पास पॉलीमर बन जाता है अब यह इसी था बट पॉलीमर बनने के बाद इसी को हम क्या पॉल रहे हैं बहुत छो को समझा the smallest unit of polymer is called monomer and the multiple unit of monomer is called polymer and the process in which polymer get monomer gets converted into polymer is called polymerization तो यह चोटा सा ग्रांपल देखो जैसे चोटी-चोटी units है यह आपस में जैसे combine कर जा रही है तो इन ही को हम क्या बोलने लगते हो पॉलिमर यह चोटी units है इन्होंने अपने आपको एक लाइन से अरेंज कर लिया इस पॉलिमर के उपर देखो पहले कैसे questions आये हुए हमारे पास कुछ questions बने हुए है इस टाइप के ही question हमको exam में expected होते हैं बोर्ड में expected होते हैं यह previous year के question है तो एक इससे पढ़ रहे हैं किन topics पर हमको ध्यान देना है ठीक है तो पॉलिमर का अगर हम लोग classification देखें तो पॉलिमर का classification अलग-अलग चीजों से classify कर सकते हैं जैसे कि वह मुझे nature में कैसे मिल रहा है बेस्टाउन sources sources पे देखें तो नैच्छल polymer synthetic polymer semi synthetic इन चीजों को आगे हम और detail में देखने वाले एक बेसिक आइडिया रखो कि कैसे होता है अगर हम लोग polymer को based on monomer unit divide करें तो उसमें homo polymer हो सकते हैं और heteropolymer हो सकते हैं based on molecular force अगर करें तो elastomer fiber thermoblastik और thermosetting ठीक है based on polymerization process देखें तो additional polymer और condensation आगे की वीडियो में हम लोग completely इनको discuss करेंगे फिलाल एक basic idea रखो कि हमको chapter में पढ़ना क्या है classification of polymer based on sources sources मतलब कि हमको नेचर में कैसे मिल रहा है किस तरह से obtain हो रहा है मैंने क्या बुला कि कोई भी polymer या तो हमको naturally मिल सकता है natural polymer हमारे पास क्या है जैसे cotton है जूट है सिल्क है गूल है यह सेंथेटिक polymer क्या होते हैं जैसे nylon है टेरिलीन है यह पूरा सेंथेटिक के लिए इंडस्ट्री में प्रिपेर किया जाता है सेमी सेंथेटिक पॉलीमर क्या होते हैं जैसे rayon है सिल्क है कुछ आटिफीशियल सिल्क आते हैं जिस पर कुछ प्रोसेसिंग के बाद हम लोग योटिलाइज कर बाते हैं तो उनको यह सब टाइप से क्लासिपाइब कर सकते हैं नेक्स्ट क्लासिफिकेशन हमारे पास आता है इनी चीजों को डीटेल में दिया गया है यहां से हम लोग अपने आंसर एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगर मान लोग की नैच्रल पॉलीमर लिखना है तो हम लोग कैसे लिखे क्या क्या एक्जामपल लिख सकते हैं तो यह कुछ नोट्स हैं जिसको आप लोग प्रेफर कर सकते हो फिलाल तो बेसिक आइडिया हमारे पास है कि यह चीज़े होती क्या है नेक्स्ट पे चले तो क्लासिफिकेशन बेस्ट अन स्टक्चर अगर हम पॉलीमर को उनके स्टक्चर के अकॉर्डिंग अरेंज करें तो उनके स्टक्चर के अगरर हम लोग अरेंगर करते हैं तो उसमें लीनियर फॉलीमर हो सकते हैं ब्राफ लीनियर फॉलीमर क्या होते हैं हुए जिनके आ heated मैं ब्रांच देखने को बराबर और क्रास लिंग पॉलिमर क्या होते हैं ऐसे पॉलिमर होंगे जो दो अलग-अलग जयासे से वाली चेन को भी लिंक करते और इसको भी खरेंगे तो जिस्से रॉबर में स्ट्रेटर काय से छिट करना हैint पॉलीमर को कैसे लिखना यह देखो यहां पर नोट से यह फॉर्मट हम लोग प्रेफर कर सकते हैं वोर्स में आंसर लिखने के लिए प्लासिफिकेशन की उपर से मैंने क्या बताए की एक एडिशनल पॉलिमर होते हैं दूसरे हमारे पस्टेशन पॉलिम्र अब देखो क्या है दूनों में देखो एंगो अगर आपने क्या है दोनों में देखो अगर हम दोग बात रहें कि हैं और अक्राइकिन क्या होते हैं तो इसस पॉलीमर एसे पॉलीमर होते हैं जिनके बंपॉइ एक लाइन से से यह जाएंगे बट जो कंडेंसेशन पॉलीमर होता है कि जब इनकी मोनोमर यूनिट आपस में लिंक करेगी तो वो लिंकिंग के वजए से कुछ बाइप्रोडक्ट बनेंगे जैसे वॉटर हो गया या मीथेनॉल हो गया अगर कोई भी पॉलीमर देख रहे हो अगर उसके ब कंते टाइम कोई बाइप्रोडक्ट भी बन रहा है तो उसको हम लोग क्या बहुते हैं कंडेंसेशन पॉलीमर यह हो गया है नेक्स वे चलते हैं कि क्लासिफिकेशन बेस्ट डॉन इंटर मॉलिकिलर फोस अब देखो अगर पॉलीमर को क्लासिफाइब करना बेस्ट डॉन इ ठीक है एक्सटर्नल डाले तो वह अपने साइज को बढ़ा लेगा बट अगर स्ट्रेच हटा दे तो वह आपस अपने अच्छल साइज में आ जाएगा दूसरे आते हैं इसमें फाइबर्स ऐसे पॉलीमर से जिनके पास टेंसाइल स्रेंथ बहुत होती है बहुत जार्दा साइल होंगे वराबर बट उनमें कोई elasticity की property नहीं होती है तो रोप्स होगरे जो इंडस्ट्री में बड़े-बड़े रोप्स यूज करते हैं तैस फाइबर थर्मो प्लास्टिक और थर्मो सेटिंग यह दो पॉलीमर की बीच में major difference क्या देखो इस पर बोड में question भी आये ह हुए कि what is thermoplastic polymer and what is thermosetting polymer thermoplastics are those polymer which gets remolded or resized on heating ऐसे polymer जिनको हम remote कर सकते हैं by heating या उनको resize किया जा सकता है और ऐसे polymer जिनको हम लोग ना तो मोड कर सकते हैं ना resize कर सकते हिटींग दोगे तो वो ब्रेक हुझाते हु उनको हम लोग बोलते हैं thermosetting तो जो ﷺ बबोलते हैं जिसे째 कोकर वगरे के handle हो बलाइट से बने होते हैं तो उनको हीटिंग के बार बोडेक हो जाते हैं उनको हम resize नहीं कर सकते तो वह थर्मोप्लास्टिक में आ जाए और नॉर्मल जॉपलितिन कर रहें डेट तो उसको हम लोग कर सकते हैं रे सैस्कार सकते यहां पे कुछ दिए देखो धर मोस्तन पॉलिमर और यह हमारे पास क्या हो जाते हैं थर्म आँख स्रह्क्टिंग क्या ह September होते हैं स्ट्रॉंग कोविलेंट्स बांड होते हैं जिसके वज़े से इनका स्ट्रक्चर रिमोड नहीं कर पाता है या बहुत जादा हीटिंग देने के बाद यह ब्रेक करने तक जाते हैं अगर इनकी मोनोमर यूनिट के हिसाब से इनको डिवाइड किया जाए तो दो टाइप के पॉलीमर होते हैं होमो पॉलीमर और को पॉलीमर को एक वर्ड में हेट्रो पॉलीमर भी बोला जाता है माल लोग कोई पॉलीमर चेन है और उसकी मोनोमर यूनिट सारी सेम है एक जैसी मोनोमर यूनिट है ऐसे पॉलीमर को हम लोग क्या बोलते हैं होमो पॉलीमर ठीक है यह डिफ्रेंस आ जाता है कि नेक्स जलते हैं क्लासिफिकेशन वेज्ट बायो डिग्रेडिबिलिटी अब पॉलिमर तो बहुत सारे बनाए जा चुके इंडर्स्री जनरली बहुत सारे पॉलिमर प्रेडियूस कर रही है बट उसमें से भी कुछ ऐसे पॉलिमर हैं जिनको डिग्रेडिबिलिटी वी हाव तो पॉलिमर्स तैट इस बायो डिग्रेडेबल पॉलिमर एंड नॉन बायो डिग्रेडेबल ठीक है तो कुछ आगे की चाप्टर में हम लोग कुछ एक्जांपल्स भी देखेंगे उनको बनाते कैसे हैं उनकी मोनोमर यूनिट क्या होती है क्लासिफिकेशन जब एक्जाम में आएगा तो वो तुमको सारा क्लासिफिकेशन एक बार में नहीं पूछेगा वो सिर्फ बोलेगा classify polymer based on polymerization process तो हमको खली यह दो पार्ट लिखके खतम करना ठीक है based on intermolecular force बोलेगा तो यह चार टाइप based on structure बोलेगा तो यह तीन टाइप ठीक है कभी भी classification पूरा एक साथ में नहीं देगा हमको नेक्स पे चलते हैं नाचरल रबर ठीक है अब हमारे पास कुन कुन से polymer है वो देखते हैं तो सबसे पहले आता है हमारे पास natural rubber natural rubber नाचरल rubber होता है ठीक है नाचरल रबर हमको कहां से मिलता है सबसे पहले देखो नेचरल रबर हमको ट्री से मिलता है इन दो फॉर्म ओप लेटेक्स जो रबर ट्री होता है उसको कट करते हैं तो वहां से कुछ लिक्विड निकल गया आता है जिसको लेटेक्स बोला जाता है तो इस लेटेक्स में यह स्टिकी होता है इसको हम लोग डारेक्ली यूज नहीं भी कर सकते हैं तो हम क्या करते हैं इसको वॉलकनाइज करते हैं वॉलकनाईशेशल एक रबर का प्रॉसेसिंग यूनिट है जिसमें नैच्रल स्किया जाता है उसकी लास्ट इसी यह अदर फिजिकल प्रॉपर्टी को इंक्रीज करने के लिए तो हम लोग इस में सलफर आड करते हैं उसको 100-500 डिग्री पे हीट करते हैं और हमारा जो एक्शल रबर है वो अप्टेन होता है जिसको हम लोग यूटलाइस करते हैं इस मेथड को चार्स गुडियर ने डिवलब किया था तो इस मेथड को वॉलकनाइजेशन आफ रबर बोला जाता है और प्रोसेस श्रीकूल्णड रूबर्टियू रॉस्त हिए और नाचरल रॉसर बॉलकनाइटाशन तो रबर की यह मोनोमर यूट यह लिए चार रह रॉता है उसकी मोनोमर यूट को हम आई-सोप्रीन गोवनते हैं और यह हमारे पास आई-सुप्रीन का स्क्ट्चर रहें इ इसका में बार बार लिंक करते जाती है इसका डबल बॉन्ड यहां से ब्रेक होगा और यह आगे वाली ओजीर को कनेक्ट कर जाएगी तो एक मुणमर यूनिट बार बार करते जाती है तो हमारा नैशुडरल रबर क्या होता है यहां से पर चले रियक्षिन इद्वार्व इन दफॉर्मेशन मैंने क्या बुला यह जो डबल बॉंडड इड मॉलीक्युल यह शिफ्ट कर जाते हैं आगे की तरफ यही से यह रिंग क्या हो जाती है कंबाइन होने लगती है यहां से यहां से तो यह जो कार्बन पर सिंगल बॉंड तो प्रॉपर्टी रिखते है नेचरला से रिपर की क्या क्या बॉपर ़ियुस्ट कर एं क्या प्रॉपरटी जांए इस सारे टॉपिक्स पर क्वेस्टन कम एक्सेटेड होते हैं जैनेर्री मैनिफेक्शरिंग मॉनो मरी यूनिट पर ज्याधा कुशन आएंगे तो यह जो इस पर हम लोग कम भी ध्यान देंगे तो हमारा काम चल जाएगा वगेर उतने नहीं पुछते हैं वुल्कनाइजेशन आफ रबर अभी मैंने बताया कि वुल्कनाइजेशन क्या होता है वुल्कनाइजेशन एक प्रॉसेस है जिसको चाल्स गुडियन ने यह किया था बनाया था जिसमें नैचुरल रबर को आर्टिफिशल रबर में करते हैं बाइदा एडिशन ऑफ सल्फर एंड हीटिंग एट वन एटियम एंड हंडेड टू वन फिफ्टी सेंटिगर क्यों करते हैं टेंसाइल सिंथ को बढ़ाने के लिए अधर फिजिकल प्रॉपर्टी अपेरेंस को बढ़ाने के लिए क्योंकि नैचुरल रबर हमारे काम का नहीं है उसको हम लोग डायरेक्ट यूज नहीं कर सकते ठीक है तो वुलकन आइजेशन पर हमको नोट आ सकता है यह चोटे मोटे पॉइंट से जिस पर मुल्टिपल चॉइस प्रेशन आ सकते हैं कि क्या करते हैं कितने अमौन में सलफर आड करते हैं तो जैसे जैसे हम लोग सलफर का मौन बढ़ाते जाते हैं उसकी टेंसाइल स्टेंथ वगरा बढ़ती जाती है जैसे टायर से फिर नॉर्मल एरेजर है उनमें सलफर का कंटेंट डिफरेंट होगा अलग भी एप करेंगे तो पॉलीमर देखते हैं पॉलीमर की मैनिफेक्ट्रिंग कैसे होती है सबसे पहला पॉलीमर है हमारे पास पॉलीथीन इसको मैंने पहले भी डिसकस किया जैसे इथीन का मॉलीक्यूल है इसको अगर हम लोग ऑक्सीजन या पेरोक्साइड के प्रेजेंस में इतने टिमप्रेचर पे और इतने प्रेशर पे ट्रिट कर दें तो यह लोर देंसिटी पॉलीथीन बनाना स्टार्ट करता है रॉट प्लास्टिक अगिरह है चोटे मोटे बॉटल से यह सब ऑगरे जो हैं वह इनसे बनती है जिनको लोग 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 डेंसिटी पॉलिथीन बोलते हैं इसी का अगर मैं टेंपरेचर प्रेशर बदल अलग टेंपरेचर प्रेशर पर ट्रेट करूं तो यह मिलके बनाते हैं हाई डेंसिटी पॉलिथीन ठीक है से मोनुमर यूनिट है अलग टेंपरेचर है अलग प्रेशर है क्या बना रहा हाई डेंसिटी पॉलिथीन हाई डेंसिटी पॉलिथीन जनेरली क्या होते हैं जो टॉइज वगरा यह ड्रम्स वगरा बनाने के लिए केमिकल कंटेनर्स बनाने के लिए यूज किये जाते हैं इनको बुलते हम लोग हाई डेंसिटी पॉलिमर्ड लब हाई टेम्ट होगा मेंटिंग पॉइंट जादा ओगी पॉइलिंग पॉइंट सब्सक्राइब आते हैं यह कुछ बोर्ड के क्वेश्चन से प्रीवियस यर के जो एक्सप्टेट हैं हमको इस साल भी मतलब इन ही से रिलेटेट क्वेश्चन आते हैं मैंने जनरली चैप्टर के स्टाटिंग में बुला कि जो प्रेपरेशन के में उस पे ज्यादा चीज अब देखो यह सब भी क्वेश्चन है प्रीवेस यर में में मेंचेंड है इवन और लॉन और टेफलॉन के जो टॉपिक्स हैं वह बहुत बार एक्जाम में आ रहे हुए हैं फिर यहां पर देखो टेफलॉन नाइलोन 6 यह कुछ ऐसे पॉलिमर से जो बार-बार रिपेट पूछे गए हैं तो आगे देखते हैं कि प्रेपरेशन के क्या का में सबसे पहला पॉलिमर है हमारे पास टेफलॉन कैसे बनाते हैं टेफलॉन की एक मोनोमरी यूनिट होती है है cf2 double bond cf2 जिसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते थे एकस्पांड करके अगर हमको लिखना है तो हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं इसका जो एक्शोल नेम है वो क्या हो जाएगा 1122 टेट्रा-फ्लिवरो-इथिन मेराबर यह जो पारबर पॉलिमराइज होगा पॉलिमराइजिशन प्रसेस में जिब जाएगा तो इसके जो एन यूनिट्स है यह डबल पॉन ब्रेक होगा यह चैन यहां से कंटीने हो जाएगी यह यहां से और ऐसा कुछ श्रक्ट्टर हमको देखने को मिलता है तो इसको थो नेक्स्ट पॉलिमराइज है मारे पास पॉलि एक्राइल नाइट्राइल एक मोनोमर यूनिट होती है जो उनको याद रखनी पड़ेगी फिइस टूडबल-वांड चीच और सी न यह मोनमर यूनिट है जब यह पॉलिमराइज होगी तो इसका यह डबल बांड हटेगा और यह यहां से इसे continue हो जाएगा तो एंड करके यह structure continue हो जाता है polyacrylonitrile generally इसको हम लोग wool as a wool substitute use करते हैं जो carpet वगरे के कपड़े होते हैं वहाँ पे हम लोग polyacrylonitrile को use करते हैं next polyamide polymers ठीक है इसमें आता है nylon अब नाइलोन के अलग अलग टाइप हैं और maximum question जो polymer से हैं वह नाइलोन के उपर पूछे जाते हैं तो नाइलोन में student बहुत confused होते हैं क्योंकि उसके preparation का method थोड़ा सा अजीव है तो एक ही वीडियो में मैं सारा नाइलोन के सारे preparation बता देता हूं कि वह कैसे दिखेंगे हमको देखो अगर हमको prepare करना है तो सबसे पहले यह जो नाइलोन है कि दो अलग-अलग city के नाम पर बना हुआ है जैसे हम लोग बुलते हैं न्यूव यॉयॉक और लंडन है ठीक है तो नाइलोन से अगर हम लोग देखेंगे तो सबसे पहले निकल के आता है नाइलोन इस पर नाइलोन इस नाइलोन शिक्स और दूसरा आ सकता इस पर नाइलोन शिक्स अब इसमें फरक क्या है तो सबसे पहले याद रखो कि यह जो नंबर है यह कार्बन के नंबर से है ठीक है इसी मॉनोमरी इनट में कार्बन कितने होंगे और नाइलोन बनाने के लिए दो चीज़े द्यान में रखनी है एक तो इसके छे कार्बन के इस तरफ नेश्टू होगा दूसरे तरफ नाइलोन सिक्स की अगर मोनमार यूनिट बनानी है तो सबसे पहले क्या लिखेंगे एनेश्टू दूसरे साइड पर क्या होगा कार्बॉ कितने कार्बन इसके पास टोटल होने चाहिए छे एक तो हमने कार्बाग्जिलिक में यूज़ कर दिया बची यहां पर जो सीच्टू यूनिट होगी वह कितने पार होगी फाइट यह इसकी मॉनमरी यूनिट हो गई यह जब पॉलीमराइडेशन में जाएगा यहां से और सब्सक्राइब और यहां से सच्चर हमको ऐसे दिखेगा एन एच सीच्टू फाइल और यह यहां पर कंटीनुम होता जाएगा अब यह जो स्ट्रक्चर बना है यही हमारे पास क्या है नाइलों सिक्सिक्स कैसे बनाएंगे तो जब दो बार वर्ट्स नंबर्स दिखेंगे के दोनों तरफ यह दोने लगा देनी है और इसके दोनों तरफ क rights उसके जब मैं मूनों मेरी योनेट बनाऊंगा कैसे बनाऊंगा देखो NH2 NH2 बीच में कितने carbon 6 और हैं कि structure में carbon नहीं है तो CH2 unit 6 time कर दो प्लस अब जो 6 लिखा है उसके दोनों तरफ क्या होंगे carboxylic acid बट carboxylic acid लिखते ही मैंने 2 carbon already represent कर दिये तो बचे कितने 4 अब यह unit हो गई अब देखो यह एक ही unit से बना है तो यह homo polymer है अब इसमें unit अलग हो रही है तो यह heteropolymer है यहां से हो जाएगा यहां से हैच यहां से हैच और यहां से होई क्या बन जाएगा एन एच कि एच्टू 6 एन एच सी डबल कॉंड़ यह सी एच्टू 4 सी डबल कॉंड़ यह हो गया हमारे पास नाइलोन 6 6 अब नाइलोन टू और नाइलोन 6 जब यह वर्ट्स और नंबर साथ में लिखे होंगे तो इन दोनों के साइड एन एच टू और कारबॉक्स इसके दोनों साइड एनेच टू और कारबॉक्स विक इसा कैसे बनी की युनिट मनोबर पहले ञखना है किथे दूसरे साइड कारबॉक्स यह थे जू 항 एक मैंने बता बना दिए एक यूनिट आएगी नेक्स यहां पर क्या जाएगा एनेच्टू दूसरे साइड पर लिखोगे कार्बागजली अब टूटल कितने कार्बंच यह थे छे एक तो मैंने अल्रेडी बना दिए तो सी एश्टू यूनिट यहां पर फाइब ठीक है तो नाइलोन में जो हैं तुमको अडिशनल पॉलिमर भी दिखेंगे कंडंसेशन भी दिखेंगे होमो पॉलिमर भी है हेट्रो पॉलिमर भी है यह सारे क्लासिफिकेशन अल्रेडी मैंने बताये हुए तो स्ट्रुक्चर देखके हम लोग जज़ कर सकते हैं कि वेदर कौन स किस पॉर्म में क्लासिफाइब होगा आगे जलते हैं नाइलोन मैंने एक्स्प्लेइन कर दिए कि कैसे बनाने हमको ठीक है उसके बाद आता हमारे पस फेनॉल फॉर्मल डिहाइड पॉलिमर होते हैं यह थर्मो सेटिंग पॉलिमर होते हैं जिनको अगर हम लोग हीट करें त पॉलिमर होते हैं जिनको अगे देखो अप20ड पॉलिमर होता क्या है यहां पे हमने में यह लिया है अब यह और्थो पे भी अटाइक कर सकता था और पैरा पे जैसे हमने पढ़ा हुआ है वेज ग्रूप क्या होता है इसकी और पैरा पोजिशन एक्टिवेटेड होती है तो और तो पे सकता है और पैरा पे अगर इसकी मैक्सिमम पॉसिबिलिटी देखे तो एक दो और तीन तीन जगह पर आके सब्सेटिव जाएगा नेक्स्ट इप में यह जो यूनिट हमने बनाई हुई है यह अपस में लिंक करते जाएगी यहां से यह को रिलीस करेगा और आगे वाली यून स्की है थेर्ड स्टेट में क्या होगा यह जो नौव लैक की उनिट है यह अपने आपको थरीडशे में सब्सेंटे बना टिक यह यह सेभी नीचे और वंकर नहीं होगा नेक्स बोचलते हैं मेलमाइन और ना डियुएड पॉलिमर मेलमाइन का स्ट्रक्चर इमपॉर्टेंट है अब देखो मेलमाइन बनाना कैसे है जैसे हमको बेंजीन बनाने आता है बेंजीन बना लेना है डबल गॉण कर दो यहां पे अल्टरनेट पोजिशन पर तीन नाईट को लगरो उना कि स्ट्रक्ट्चर को मेला मायन बोला जाता है किम्हें यह मेला मायन का स्ट्रक्ट्चर है अब इस पर जो हम लोग फॉरमंड का अटाक करते हैं यह जो लोन निपिर वो स्ट इसको डॉनेट कर देगा अब इसको डोनेट करते ही यह यहां पर जा सकता है दूसरा यहां पर दीसरे तो ऐसे चैन बनने चाइजा पर इसे ताइज बनता है बनाता है मेला माइन के साथ तो जो वगेरा होती है बनाने के लिए जो आजकल नए टाइब की क्राइब ती है नौन ब्रेकिबल वाली वह मेला माइन फॉर्मलड़ी हाईट से बनाई जाती थिक है तो सिंपल सा स्ट्रक्चर है करे फोकसर ना है और मॉनोर यूनिट पर ध्यान देना है की कौन सी मॉनोरी यूनिट हमको यूटिलाइज हो रही है ठीक है तो डेकोरेटिव टीबल स्टॉप लाइक फारमाइका वगरा बनाने के लिए इसको यूज में लेते हैं नेक्स की तरफ बढ़ें तो सेंथेटिक रबर ठीक है जैसे भी मैंने बुला कि नाचुरल रबर जो होती ही वह हमारे यूज की नहीं होती है तो हम लोग उसको सेंथेसाइज करते हैं अपने यूज का बनाने के लिए पाइचेंजिंग इट्स थर्मल स्टेबिलिटी टेंसा सबसे पहला सेंथेटिक रबर आता है हमारे पास बूना एस यहां पर यह जो बूना एस वर्ड है इसका मतलब भी होता है और एस मतलब होता है स्टाइरीन यह सारे वर्ड तुमको ध्यान में रखने पड़ेंगे कि क्या क्या चीज़े रिप्रेजेंट कर रहे हैं ठीक है त चार हो गए हमारे पास तो व्यूटा वन्ट्री डाइन हो गया और स्टाइरीन का जो स्ट्रक्चर होता है वह ऐसे होता है बेंदीन होगा उसपे चीज़ अब इनको सिर्फ क्या करना है कंबाइन कर देना राइट इसका डबल बॉन्ट सिंगल में करण जाएगा इसका डब इस टू दिख रहा है फिर क्या आगे यह सिए फिर यहां पर डबल बांट पॉर्म हो रहा है यह सीच टू एस टू आँच करनेक्ट कर रहे हैं इस सीच को और उसके पाद हमारा स्ट्रक्चर क्या हो जा रहा है इसको हम लोग शौर्ट में SBR बहुते हैं स्टाइरीन ब्यू विद दे रिगार्ड्स ऑफ मेकेनिकल स्टेंथ एंड यूस्ट एज रिजिस्टेंस एंड टायर इंडर्स्ट्री तो जन्रली टायर वायर बनाने के लिए हम लोग बुना एस रबर को प्रेफर करते हैं नेक्स रबर की तरफ चलते हैं अब नियोप्रीन क्या होता है जैसे आईसोप्रीन हमने रबर की यूनिट देखी दी वैसे ही होता है क्लोरोप्रीन को अगर मैं बार-बार पॉलिमराइज करूं तो दिख रहा है यह जो डबल बॉंड है यह कनवर्ट हो जाएंगे सिंगल में और यहां पर सिर्फ क्या डालना है डबल बॉंड यह देख रहा है सीएश टू सीएल यहां पर डबल बॉंड आ गया और यह तो जो क्लोरोप्रीन होता है उसी को अगर हम लोग बार-बार पॉलिमराइज करें तो इसी स्ट्रेक्शल को हम क्या बोलते हैं नियोप्रीन इस अगर नियोप्रीन पर नोट लिखना है तो सिर्फ क्या nommar unit लिया है हमने क्या रिपरेशन के बाद वहंको से विशिबल होगा तो फेल और विश्किस रियान रियाँ को जरुत होता है उसको यह से ट्रीट करते हैं तो वह अलकली सेल्यूलोस फॉर्म करता है उसके बाद ट्रीट्मेंट के बाद वह हमको ऐसे टाइप का कुछ स्ट्रक्चर बनाके देता है रहां वगरे बहुत कम क्रेश्चन आये हुए हैं तो यह चीज़ अगर हम लोग लोग नहीं भी प्रेफर करते हैं तो भी चल जाएगा मैक्सिम्म क्वेश्चन दुमको इस आप्टर से नाइलोन पर मिलेंगे दूसरा हमारे पास सेंथेटिक रबर वॉलकनाइजेशन और और नेक्स हमारे पास आता है क्लासिफिकेशन आफ पॉलिमर तो यह कुछ हैसे टॉ पढ़के जाते हैं तो कोई खास परक नहीं पढ़ेगा प्लस इनका जो स्क्टर सोता है वो थोड़ा कॉंप्लिकेटिट होता है तो इनका जो फाइनल प्रेपरेशन है वह हम लोग देखके जा सकते हैं ठीक है यह एक बार रिवाइस कर लेंगे हम लोग फाइनल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है जो एक रिपीटिंग पैटन में जुड़े होते हैं तो मैक्रो मॉलीकिलर मास जैसे जैसे बढ़ेगा अगर मैं मॉलीकिलर मास बढ़ा रहा हूं इसका मतलब क्या है कि हम लोग उसकी डेंसिटी को इंक्रीज कर दें और वैसे वैसे जैसे ज्एक मॉलीकिलर मास बढ़ेगा डेक्रीयं बढ़ेगी प्लस उस पॉलीमर की जो स्ट्रेंथ है जो टेंसे इसे हम्र्मप्रणी या नेक्श्ट को बायो डिव्य बल पॉलीमर है अभी थोड़ दैम पहले हम डिसकस कर रहे थे कि बायो डिवन होते थे चेउस इस पॉलीमर होतेurg जो नेकाम होने की सबमारे हो आड है कि हमारे पास भेपाने और जिनको अगर नेचर में डाल दिया जाते हैं वह पढ़े रहते हैं तो कुछ ऐसे भी पॉलिमर बना जाते हैं इंडस्टी में जो डिग्रेड़ेबल हो सके तो उनको हम लोग क्या बोलते हैं बायो डिग्रेड़ेबल पॉलिमर इसमें पहला एक्जामपल आता हमारा पी एच पीवी पॉली बीटा हाइड्रॉक्सी ब्योक्रे है बीटा हाइड्रॉक्सी ब्योंटेनोबिक आसे इसको हम लोग है हुआ है रिटरॉक्सी ब्योंटरिक आसِ अचेल ग्रिश्मिक हरोह के लेख सकते है दूसरा इसको हम लोग बिटा हाइड्रॉक्सी है legal fenternen lead लिख सकते हैं तो यहे कमक्ता परना नहीं है यह सिट है यहां यहां से एच प्लस निकला यहां से और यहां से एच निकला इसको निकाल दो और बाकी उनिट को हम लोग क्या कर देते हैं इसे करते हुए आगे चल जाते हैं इस वजह से इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं यहां आजमर बास नाइलोन-टो-नाइलोन-इ錯 है नाइलोन-टो-नाइलोन फिक्स बनाना है इसके емся ख साइट कर बाक्तिव इस वाटर रिलीस करेगा और इसके बाद यह मिल जाएगा हमको ठीक है तो कॉमर्शली इंपोर्टेंस कुछ यह कुछ हैसे जैसे ग्लिप्टल वगरे के यूज हमको एकजाम में आ सकते हैं कि कहां पर यूज होता है कैसे यूज करते हैं हम लोग यह कुछ पॉलिमर हैं जो हमको ध्यान में रखने पड़ेंगे बाखी पॉलिमर में इसे कोई बहुत जादा इंपोर्टेंट छीजे नही हैं बट जहां तक मैं आपको बताऊंगा कि कौन से क्वेश्चन प्रिपेर करने तो पॉलिमर से सबसे पहले क्लासिफिकेशन प्रिपेर करो नाइलों प्रिपेर करो उसके बाद रबर्स के जो टॉपिक्स हैं और एक बाकी बीच में कुछ इंपोर्टेंट उतने जादा ट थैंक यू